तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कल से इंडियन एयरफोर्स का अग्निवीरों का Medical स्टार्ट हो जाएगा। कल आपका 24 अगस्त है। कल प्रयागराज में Medical होने वाला है बिहटा का, गुवाहाटी वाले लड़कों का, मतलब कि जहाँ पर भी आपका एएससी, जहाँ पर 21 अगस्त को आपका फिजिकल डन हो गया, ख़त्म हो गया 21 अगस्त का, जिनका भी फिजिकल में सिलेक्शन हुआ, जीडी भी क्लियर हो गया उनका। जीडी क्लियर होने के बाद उनको Medical का एडमिट कार्ड मिला होगा, एक डेट मिला होगा 24 और 25। 21 तारीख वाले जो लड़के सेलेक्टेड हैं उनका दो डेट होगा, एक ही 24 होगा, एक आपका 25 अगस्त होगा। तो कल आपका 24 अगस्त है, कल बहुत सारे लड़कों का Medical होने वाला है। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आने वाले दिनों में जो आपका Medical है फिजिकल के साथ साथ चल रहा है, क्योंकि आपको टाइम नहीं दिया जा रहा है कि ताकि आप लोग प्रिपेयर हो जाएं पहले से। पहले क्या होता था कि लड़के प्रिपेयर हो जाते थे, बट इस बार उनको मतलब कि 48 घंटा का ही टाइम दिया जाएगा। आपका फिजिकल होने के बाद ओनली 48 आवर्स का टाइम मिलेगा आपको Medical के लिए प्रिपेयर होने का। तो इस बार थोड़ा सा कहानी डिफरेंट है, तो आप लोग इनिशियल Medical के लिए फिजिकल से ही तैयार रहेंगे तो बेटर रहेगा। जहाँ पर भी जाएंगे आप Medical का भी तैयारी करके जाएं यहाँ से। तो आपको बता दें कि कल साढ़े छः बजे का रिपोर्टिंग होगा वहाँ पर Medical, जहाँ पर भी होने वाला प्रयागराज है, बहुत सारा हिंडन है। तो ये आपका एकदम डिटेल में वीडियो होगा Medical का, जो नए लड़के हैं ताकि उनका हेल्प हो जाए। चलिए एक एक करके हम पॉइंट को डिस्कस करेंगे, जो भी आपका कल पॉइंट्स चेक किया जाएगा वन बाय वन करके आपको बता रहे हैं। पहले नंबर आपको बता दें कि आपका urine test and blood test खाली पेट किया जाएगा जब वहाँ पर पहुँचेंगे तो। तो अभी से आप मतलब कि चौ-, बोला गया होगा कि चौदह घंटा पहले Medical शुरू होने से चौदह घंटा पहले आपको कुछ भी नहीं खाना है। तो अभी जितने लड़कों का Medical कल होने वाला है, मतलब कि कुछ देर पहले, मतलब कि, अ, पाँच दो चार घंटा पहले उन्होंने खा लिया होगा, क-, क्योंकि कल उनका होने वाला है, ठीक। तो अब आप ध्यान दीजिएगा कि अब आप कुछ नहीं खाएंगे, क्लियर बात है यहाँ पर। अब आप कुछ नहीं खाएंगे, बस पानी पी सकते हैं लेकिन खा नहीं सकते, क्योंकि आपका Medical कल सुबह में होने वाला urine test and blood test, ठीक है। तो उसमें कुछ दिक्कत ना आ जाए, इसको लेकर आप अब कुछ भी ना खाइएगा। मतलब कि जिन लड़कों का Medical होगा वो चौदह घंटा पहले अपना मतलब कि डिनर को समाप्त कर लेगा, ठीक। जो रात का खाना होता है वो चौदह घंटा पहले ही आपको खा लेना है, उसके बाद आपको कुछ नहीं खाना, क्योंकि आपको खाली पेट अब रहना है यहाँ से, ठीक। अब आपके शरीर में कुछ भी नहीं जाना चाहिए पानी के अलावा। आ, तो urine test and blood test हो जाएगा। उसके बाद आपको दो घंटा का यहाँ पर ब्रेक दिया जाएगा। ब्लड टेस्ट और यूरिन टेस्ट आपका खाली पेट एक हो गया, फर्स्ट आपका यही चेकअप होता है जाते जाते। उसके बाद दो घंटा का ब्रेक वहाँ पर मिलेगा, जिसमें आपको कुछ खाने के लिए बोला जाएगा, ब्रेकफास्ट का वहाँ पर बोला जाएगा करने के लिए। तो वहाँ पर आप लोग ब्रेकफास्ट हैवी करेंगे ताकि आपका जो शुगर लेवल है वो सब मतलब सही से आए। जैसे कि आप ब्रेकफास्ट में ये नहीं कि आप कुरकुरे खाना, बिस्कुट खाना चालू कर देंगे तो वो आपका और ही ख़राब हो जाएगा। ब्रेकफास्ट का मतलब ये कि सुबह में आप अनार वनार लेकर जाएंगे यहाँ से, अनार हो गया, केला तो ज़बरदस्त, मतलब केला उतना भी मत खाइए कि शुगर मतलब कि हो सकता है कि कुछ लेवल बढ़ ही जाएगा तो क्या करेंगे, ठीक। तो केला को हम उतना मत लीजिएगा, एक एक या तो केला को हटा ही दीजिएगा, अवॉइड करिए केला को। अनार हो जाएगा आपका और आपका एप्पल हो जाएगा, अनार एप्पल ये सब आपका नाशपाती वगैरह हो गया। तो कुछ इस तरीके का आपका फ्रूट्स रहेगा। ड्राई फ्रूट्स में आपका रहेगा छुआना, किशमिश, ये सब चीज़ हो गया आपका, ठीक है। तो ड्राई फ्रूट्स आप लेना ना भूलिएगा और साथ में आपका फ्रूट्स रहेगा और पानी रहेगा, क्योंकि प्रोटीन आपको ज़्यादा लेना है। दो घंटा का जो आपका ब्रेकफास्ट का टाइम दिया जाएगा, प्रोटीन अगर आप ज़्यादा लेते हैं दो घंटा के जो ब्रेक में आपका मिला, तो इससे आपका शुगर लेवल आपके कंट्रोल में रहेगा, ज़्यादा बढ़ेगा नहीं। क्योंकि ये चेक होगा आपका ब्रेकफास्ट के बाद कि शुगर लेवल, खाना खाने के बाद आपका जो शुगर का लेवल है वो कितना जा रहा है, आपका पल्स रेट आपका चेक किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपका किया जाएगा। एक आपका खाली पेट, एक आपका ब्रेकफास्ट के बाद। तो ब्रेकफास्ट में आप केवल प्रोटीन अपना प्रेफर करेंगे, ओनली प्रोटीन ही आपको प्रेफर करना है। कार्ब्स को बिल्कुल अवॉइड करना है, इसको प्रोटीन को ही प्रेफर करिएगा ताकि आपका शुगर लेवल कंट्रोल में रहे, ज़्यादा ऊपर ना जाए, ठीक है। तो फ्रूट्स आप लीजिएगा, एप्पल हो गया, अनार हो गया और साथ में ड्राई फ्रूट्स हो गया आपका, ठीक है। जो प्रोटीन वाला चीज़ होगा उसी को आपको प्रेफर करना है। Then उसके बाद आपका आगे चलेगा, Medical बढ़ेगा आगे की तरफ, ईएनटी होगा। अब ईएनटी होता क्या है? ई मतलब होता है ईयर, नोज, एन का मतलब होता है नोज और टी का मतलब होता है थ्रोट। यही होता है आपका ईएनटी। ईएनटी में आपका ईयर का जांच होता है। जैसे कि आपके एडमिट कार्ड पर लिखा होगा कि सारे लड़कों को ईयर वैक्स कराकर आना है, तो सारे लड़के ईयर वैक्स कराकर जाएंगे अपना। तो ईयर का टेस्ट होगा, ठीक है। लाइट मार के कान के अंदर देखा जाएगा, कान को बिल्कुल सही तरीके से देखा जाएगा। फिर हियरिंग का भी टेस्ट होगा आगे आपका, ठीक। हियरिंग टेस्ट आपका आगे चलकर होता है। हियरिंग टेस्ट में होता है क्या है कि कुछ वर्ड बोला जाता है, वर्ड ही रहता है, मतलब कि जैसे कि forty two, sixty eight, thirty nine, तो आपको सुनाई दे रहा है नहीं दे रहा है। ये जो वर्ड हम बोल रहे हैं ना, नंबर जो हम आपको अभी सुना रहे हैं बोलकर, ये आपका नंबर रिपीट होता है। तो अगर आपके बगल में किसी लड़का का हो रहा है तो आप उसको सुन सकते हैं, रट भी सकते हैं। रटने के बाद आप, आपका जब हियरिंग टेस्ट होता है तो उसमें आप यूज भी कर सकते हैं। तो हियरिंग टेस्ट आपका कान का होता है, जिसमें नंबर आपका पूछा बोला जाता है, वही नंबर आपको पूछा जाएगा कि क्या नंबर बोले, फोर्टी टू, तो आप बोलेंगे forty two, eighty two, ninety one. तो आप न ऐसे ही आपका पाँच छः बार ऐसे कहीं पूछा जाएगा, हियरिंग आपका मतलब कि टेस्ट हो जाएगा, ठीक। तो ये कान का था और कान आपका साफ होना चाहिए। उसके बाद आता है नोज। एन का मतलब हुआ नोज। नोज में आपका नाक का जो होता है डीएनएस चेक किया जाता है। डीएनएस अगर आपका मेजर होगा, पॉइंट आपका बनेगा, डेफिनेटली बनेगा। माइनर होता है तो बच जाएंगे आप लोग, थोड़ा सा अगर रहता है तो कहीं कहीं पर माइनर में भी बाहर कर देंगे, बट इस बार हो सकता है कि माइनर में भी बाहर कर दें, क्योंकि कम लेना है इस बार इन लोगों को।
तो माइनर में भी वो भी आपका मतलब कि तलवार ही लटका हुआ नज़र आ रहा है। तो मेजर में लड़के पॉइंट बना देते मतलब कि जो लड़का डीएनएस में जो नाक का हड्डी होता है ना आपका, नाक का जो छेद होता है दोनों, किसी का ज़्यादा होता है, ठीक है, तो उन लोगों को पॉइंट मिलता है, ठीक। और नाक का जो दोनों साइड होता है, किसी किसी का एक साइड मतलब काफ़ी ज़्यादा मांस निकला होता है, किसी किसी का जो नाक अपना चेक करेगा, और किसी किसी का दोनों साइड बिल्कुल इक्वल होता है तो कोई दिक्कत नहीं है। किसी का ज़्यादा लेफ्ट में होगा तो लेफ्ट डीएनएस मेजर बोल दिया जाएगा, पॉइंट बनेगा। कोई भी Medical में डायरेक्ट बाहर नहीं होता है। सबको अगर कोई दिक्कत होता है किस मतलब ये कुछ भी पॉइंट्स अगर आपका बनता है तो आपको रेड कार्ड दिया जाता है, एक डेट मिलेगा, उस डेट को जाकर आप अपना जैसे कि मान लीजिए कि गोरखपुर वाले लड़के हैं, गोरखपुर में Medical हुआ तो इनको एक डेट मिलेगा जिन जो मतलब कि जिनका भी पॉइंट बनता है किसी भी चीज़ को लेकर, नाक या डीएनएस में कुछ भी पॉइंट्स हो, तो अब वो कानपुर जाकर अपना कराएंगे, ठीक। तो इस तरीके का होता है। अगर कानपुर वाले लड़कों का Medical कानपुर में होता है तो कानपुर से सीधा आपको गोरखपुर रेफ़र किया जाएगा। ऐसे चलता है, मतलब कि एक जगह से दूसरे जगह आपको कुछ दिन का टाइम मिलेगा, पंद्रह दिन, दस दिन, बीस दिन, जैसा पॉइंट वैसा डेट आपको दे दिया जाएगा। ओके, और अभी आपको ऑपरेशन बिल्कुल भी नहीं कराना है, अभी लेटेस्ट ऑपरेशन बिल्कुल भी नहीं कराना है, क्योंकि छः मंथ ओल्ड आपका जो ऑपरेशन होता है वही वैलिड होता है, जो छः महीने पहले हुआ है वो आपका वैलिड होता है ऑपरेशन। और अगर आप पॉइंट्स मिलने के बाद जैसे कि हाइड्रोसिल का ऑपरेशन कराते हैं या डीएनएस का अपना ऑपरेशन कराते हैं, तो ये जो होता है सूख जाता है तो आपको फिट कर दिया जाता है, कोई दिक्कत वाला बात नहीं है। तो अगर आप ऐसा ही जो मतलब कि कुछ ऐसा होता है जैसे कि आपका बवासीर हो गया, ठीक, अब इसका ऑपरेशन अब मेजर होगा तो कराना ही पड़ेगा, इसका कोई उपाय नहीं है आपका। तो वह अगर आप सुखा लेंगे, सूख जाएगा, डॉक्टर ओके करता है, फिट हो जाएंगे आप, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं है कि Medical आपका पॉइंट मिल गया तो आप ऑपरेशन नहीं करा सकते, ऑपरेशन करा सकते हैं, बट आपको जल्द से जल्द उसको रिकवर कर लेना है, सूख जाएगा, फिट हो जाएंगे आप लोग, ठीक। तो ये चीज़ होता है, ऐसा नहीं कि लड़के बाहर ही हो जाते हैं, छः मंथ का आपका पहले का ऑपरेशन लाएंगे तो ही फिट होंगे, ऐसा नहीं होता है। हमने बहुत सारा रिव्यू लिया, बहुत सारे लड़के देखे भी हैं। तो आपका डीएनएस में बीस पंद्रह से अगर माइनर में थोड़ा दिक्कत होता है पंद्रह से दस दिन में आपका डीएनएस वाला नाक का आपका सही हो जाता है। मेजर में बीस दिन मतलब मैक्सिमम बीस दिन में नाक का सर्जरी आपका ठीक हो जाएगा, ठीक। वही आपका बवासीर वगैरह का भी वही चलता है, ठीक हो जाता है, पंद्रह बीस दिन में सूख जाएगा बिल्कुल प्रॉपर तरीक़ा से। हाइड्रोसिल भी आपका थोड़ा सा टाइम इसमें लगता है, बट ये भी ठीक हो जाता है। तो पन जैसा आपका पॉइंट्स रहेगा वैसा आपका सुखा लेना है किसी भी तरीके से। आजकल तो थोड़ा सा आप टेक्नोलॉजी में बहुत बड़ा सुधार भी आया है, पानी भी निकाला जाए, हाइड्रोसिल का पानी सीधे निकाल दिया जाता है, ठीक।
तो बहुत कुछ अब सुधार भी आ रहा है, धीरे धीरे देख ही रहे हैं आप लोग। बट आप लोग अपने जितना पैसा होगा उतने उसके अकॉर्डिंग करेगा, ये नहीं कि एक लाख लगा लीजिएगा जाकर हाई प्रोफाइल मतलब कि टेक्नोलॉजी यूज करके। अब यहाँ पर डी ई एन टी का हम बात कर रहे हैं तो एन का हम बात कर लिए नोज का, तो नोज में आपका यही पॉइंट होता है। अब आते हैं टी मतलब होता है थ्रोट, गला का आपका जांच होता है। थ्रोट में आपका खसखसाहट, गिल-, गिल्टी वगैरह, जैसे कि गिल्टी उल्टी तो नहीं निकला है आपका, दबा उबा कर देखा जाएगा, तो ये आपका ई एन टी का जाँच होता है। उसके बाद आपका होगा फ्लैट फुट का जाँच, जो अभी आपके सामने फिगर दिख रहा है ना, यह फ्लैट फुट है। अब इस फ्लैट फुट के अंदर में जो फिगर नंबर वन है आपका, अगर वो किसी लड़का का, अ, फिगर नंबर वन आता है, जैसे कि पानी पर वे लोग पैर रखवा कर आपका, अ, च-, मतलब कि एक पेपर पर रखवा कर देखेंगे कि हाँ यहाँ पर आर्क बन रहा है कि नहीं बन रहा है। तो आर्क बनना काफ़ी ज़रूरी है। आप लोग अपना सीधा खड़ा होकर, अ, वी शेप बनाकर देखिएगा कि आपके पैर से आर्क वाला सर्कल बन रहा है नहीं बन रहा है, कि फ्लैट है पूरा का पूरा। अगर फ्लैट होगा तो पॉइंट्स यहाँ पर बनेगा आपका। माइनर होगा तो आप लोग बच जाएंगे, अगर मेजर होगा बिल्कुल पूरा फ्लैट होता है आपका पैर नीचे से, तो पॉइंट्स आपका बनेगा और इसका कोई उपाय भी नहीं है, सीधा आप बाहर जाएंगे। ठीक, तो ये आपका नॉर्मल होता है, नॉर्मल फुट है। यहाँ पर देखिए आर्क बना हुआ है चांद की तरह, लेकिन इसमें आपका नहीं बना हुआ है, तो ये हो जाते हैं सीधा आउट। ठीक, ये बाहर हो जाएंगे क्योंकि ये बिल्कुल फ्लैट है आपका, तो फ्लैट नहीं चलता है, आर्क होना ज़रूरी है। तो इसका टेस्ट होता है, आप पानी में अपना पैर को रखिए, उसके बाद अपना जहाँ पर भी रोड पर भी आप अपना चपका कर गोड़ देखिए कि आर्क बना रहा है नहीं बना रहा है। वैसे भी आप देख भी सकते हैं, अपना पैर को खड़ा होकर भी आर्क बन ही जाएगा, कहीं भी खड़ा होंगे आर्क तो सीधा बनेगा, फ्लैट होगा तो सीधा फ्लैट हो जाएगा। तो पानी में आप पैर रख कर आप अपने इसको जांच कर सकते हैं, वैसे आराम से हो जाएगा। ठीक, तो ये होता है फ्लैट फुट का जांच, एकदम आर्क आपका बनना चाहिए। एक उसके बाद आपका आता है नॉकनी। ठीक, अब नॉकनी आपको दिखाते हैं, नॉकनी ये होता है, देखिए ये नॉकनी फिगर है आपका। तो नॉकनी में आपको बता दें कि भी शेप बनाइएगा आप लोग, अपने पैर के दोनों भी शेप बनाइएगा। अगर आपका स्केल उठाइएगा, एक स्केल का गैप आना चाहिए दोनों नी के बीचों बीच आपका गैप होना ज़रूरी है। अगर आपका नी सट जाएगा पूरा, गैप नहीं बना रहा है स्केल का, मतलब वन स्केल गैप नहीं बन रहा है आपका, छोटा वाला स्केल से एक स्केल का गैप बन जाएगा या थोड़ा सा कम भी बनता है तो चलेगा, लेकिन एक स्केल अगर आपका गैप बनता है भी शेप बनाकर, जैसे खड़ा है यहाँ पर आप भी खड़ा हो जाइएगा भी शेप दोनों पैर को सटाकर, और वहाँ पर एक स्केल का गैप बनना चाहिए बीचों बीच। अगर आपका एक स्केल का गैप बनता है तो आप नौकनी नहीं है आपके पैर, मतलब कि आपके पैर में नौकनी नहीं है। अगर आपका गैप नहीं बनता है तो आपका यहाँ पर दिक्कत है। जैसे कि आप फिगर में देख सकते हैं, ये आपका नौकनी है, देखिए सट गया पूरा, दोनों नी एक दूसरे में चिपक गया, नो गैप। लेकिन बीच वाला में कोई मतलब कि चिपका नहीं है, एक स्केल का आराम से गैप बनेगा यहाँ पर और ये लड़का फिट हो जाएगा। जो इस तरीके का होगा, जिसका नौकनी में गैप बनेगा वो फिट होगा, जो सटेगा, और ये तो होता नहीं है ऐसे, ये वाला फिगर अनवैलिड है। तो यहाँ पर ये दो ही होता है, या तो ये वाला लड़के होगा या तो ये होगा, P one and P two, ठीक। Picture one and picture two, picture two जिसका होगा वो पास, वन होता वो बाहर हो जाएगा, इसका कोई उपाय नहीं अगर आप अब भगवान ही बचा पाएंगे आपको यहाँ से, ठीक। तो नौकनी हो गया, फ्लैट फुट भी देख लिए हम लोग। उसके बाद आता है आपका हैंड बैंड, ठीक है। हैंड बैंड आपका जो सामने दोनों हाथ करा दिया जाएगा, ठीक है, सामने दोनों हाथ कराकर आपका कुछ सेकंड के लिए हाथ को पकड़ा जाएगा। अगर आपका हाथ में आ, ये हाँ ये हैंड बैंड, हम सॉरी आपका हैंड बैंड का बात कर रहे थे, तो इसमें आपका देखिए क्या होता है, हैंड बैंड में आपका हाथ टेढ़ा देखा जाता है, हाथ आपका टेढ़ा है या सीधा है, ठीक है। कुछ लोगों का एल्बो से क्या होता है ना कि बहुत ज़्यादा टेढ़ा हो जाता है, तो सीधा अपना हाथ करके एक बार चेक करिएगा कि आपका तो कहीं एल्बो ज़्यादा मतलब कि टेढ़ा होना तो कहीं से ज़्यादा दिख तो नहीं रहा है, ठीक। तो हैंड बैंड आपका इसमें भी पॉइंट बन जाता है। तो आपको बता रहे हैं कि 18 डिग्री तक आपका एक्सेप्टेड होता है इसमें, ठीक। तो 18 डिग्री तक अगर आपका है तो सही है, इसके जा मतलब कि ज़्यादा आ रहा है, 19-20 जा रहा है तो आप बाहर हो जाएंगे, ठीक। उसके बाद आता है आपका हाथ में कंपन, जिसको हम लोग हैंड ट्रेमर बोलते हैं, ठीक है। हैंड बैंड का दूसरा पॉइंट था वो आपका मतलब कि देखा जाता है टेढ़ा हाथ है या नहीं है। एक होता है आपका हाथ में कंपन, जिसको इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं हैंड ट्रेमर। तो हैंड ट्रेमर में आपका होता है क्या कि दोनों हाथ सामने की तरफ होगा और इसमें आपको कुछ सेकंड के लिए हाथ को वो लोग पकड़ेंगे। अगर आपका मूवमेंट हाथ में आता है या मतलब कि ऐसे ही पकड़, दूर से ही बिना पकड़े हुए भी देख सकते हैं, कुछ भी देख, ऐसे भी किसी भी एंगल से देख सकते हैं वो लोग, ठीक। तो, तो आपका हाथ अगर कांपेगा वहाँ पर कुछ सेकंड आपको अपने शोल्डर के बदौलत उसको मतलब कि कंट्रोल करना है। सामने हम आप देखिएगा कि कुछ लोग सामने हाथ करते हैं तो उसका हाथ ही कांपने लगता है, कंट्रोल ही नहीं रहता है हाथ पर। तो हाथ में अगर कंपन होगा तो वहाँ पर भी पॉइंट बनेगा। फिर आपका आता है हाथ पैर में पसीना। कुछ लोगों का नीचे जो होता है पैर में भी पसीना आ जाता है, कुछ लोगों का हाथों में भी होता है। तो हाथ और पैर में जो पसीना आता है आपका, इससे भी बचना है, ये भी पॉइंट आपका बनाता है। ज़्यादा लड़के इसमें भी आपका बाहर हो जाते हैं। तो हाथ वाला पसीना मेजर पॉइंट है आपका, बहुत सारे लड़के इसमें पॉइंट लेते हैं। तो हाथ में अगर आपका पसीना आता है, ठीक है, हथेली में, तो इसमें भी पॉइंट बनता है। चलिए, तो ये आपका सारा कुछ हो गया। उसके बाद आपका आता है क्या, उसके बाद होगा आपका ईसीजी का जांच होगा, ईसीजी टेस्ट होगा, ठीक है। ईसीजी टेस्ट को पास करने का नियम है कि ईसीजी के पहले आपको पानी खूब पीना है, ठीक है। ईसीजी जब आपका टेस्ट किया जाएगा तो पानी खूब पीजिएगा। और आपको जब टेस्ट किया जाएगा ईसीजी तो एकदम नॉर्मल रहना है, बिल्कुल कुछ भी आपके माइंड में नेगेटिव पॉइंट्स नहीं आना चाहिए। कुछ अलग सोचेंगे तो आपका गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए ईसीजी जब भी जांच होगा आप एकदम नॉर्मल मुद्रा में रहेंगे, ठीक है। कुछ भी नहीं सोचना है, एक रिलैक्स एकदम, और पानी पी कर आप जांच कराइएगा, हंड्रेड परसेंट पास हो जाएंगे। बीपी भी आप अपने कंट्रोल में रखिएगा, बीपी में भी बहुत सारे लड़के बाहर हो जाते हैं, बीपी हो गया। देन उसके बाद ईसीजी, बीपी और आपका ये सारा चीज़ होने के बाद आई टेस्ट आपका ये सब बचता है, आई टेस्ट, वेट, ठीक। उसके बाद चेस्ट को पाँच सेंटीमीटर आपको फुलाना पड़ता है। वेट आपको बता दें कि आपके हाइट के अकॉर्डिंग आपका वेट होना चाहिए, ठीक है। हाइट के अकॉर्डिंग आपका वेट होना चाहिए। ये आपका वेट चार्ट है और ये वेट चार्ट हमारा Telegram group Ara Wala या जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा आपको Telegram group का, और टेलीग्राम चैनल Ara Wala पर आपको ये आई चार्ट अवेलेबल है। जो आपका ऑफिशियल आई चार्ट है, आपके जो हाइट और मतलब कि हाइट के अकॉर्डिंग और एज के अकॉर्डिंग आपका वेट, मतलब कि हाइट के अकॉर्डिंग ही रहता है नॉर्मली आपका। जितना सेंटीमीटर आपका हाइट होगा उतना आपका वेट होना चाहिए, हाइट के अकॉर्डिंग आपका वेट होना चाहिए। और रिलैक्सेशन का बात करें तो दो से दो केजी तक आपका रिलैक्सेशन दो तीन केजी तक मिलता है। दो तीन केजी अगर आपका कम होगा या दो केजी आपका ज़्यादा होगा तो आप बच जाएंगे। न, जो आपका रेंज से दो केजी ज़्यादा होता है या रेंज से दो केजी कम होता है तो आप बिल्कुल सेफ़ हो जाएंगे, ऐसा नहीं कि बाहर कर दिया जाएगा। अगर आपको पॉइंट इसमें बनता भी है तो दो तीन केजी के लिए आप पंद्रह बीस दिन का पॉइंट, मतलब कि पंद्रह दिन का तो एटलीस्ट मिल ही जाएगा, पंद्रह से बीस दिन का, तो उसमें आप आगे चलकर बढ़ा भी सकते हैं दो तीन के जी, ठीक, अगर बनता। मेरे ख्याल से जहाँ तक हमने, जहाँ तक हम पिछला जितना रिव्यू लिए हैं, दो से तीन के जी वाले में रिलैक्सेशन होता है, दो तीन के जी आपका चल जाता है। बट इस बार का हम अगर कुछ किया गया तो क्या ही कर सकते हैं। तो ये आपका वेट चार्ट था, ठीक। अब ये आपका आई टेस्ट का हम बात कर लेते हैं। देखिए ये आपका आई टेस्ट है, कल प्रयागराज में आपको देखने को मिलेगा। ये आई आई बॉक्स है आपका, और ये नीचे से लेटर को आपको पढ़ना पड़ता है, ठीक। ये नीचे से सिक्स बाई सिक्स होता है, नीचे वाला जो लेटर है आपका ये सिक्स बाई सिक्स है। <clears throat> तो अगर आपने यहाँ ये दोनों को पढ़ लिया तो आपका आई मतलब कि बिल्कुल नॉर्मल है, एकदम बढ़िया आई है आपका। अगर आपने ये दोनों को कंप्लीट कर लिया तो ऊपर वाला आसानी से पढ़ते हुए आगे चल जाएंगे, ठीक है। तो नीचे वाला डिफ़िकल्ट होता है कुछ लड़कों के लिए, तो आप अगर नहीं पढ़ पा रहे तो एक बार जाकर अपना हॉस्पिटल में देख लीजिएगा। ये आई बॉक्स आपका हॉस्पिटल में अवेलेबल है नहीं है, या तो आप इसको छः मीटर का दूरी पर आपका ये आई बॉक्स मिलेगा, मतलब कि छः मीटर के दूरी पर आपका एक आंख बंद कराकर लेटर को पढ़ाया जाता है। वो एक आंख आप बंद करेंगे और लेटर को वो लोग बोलेंगे कि ये कौन सा लेटर है इधर से, तो आप बोलेंगे एच। इधर से कौन सा लेटर है, आप बोलेंगे टी। ये वाला कौन से, मतलब कि वहाँ से बता बता के पूछेंगे आपसे कि ये वाला यहाँ पर बताओ कौन सा लेटर है, तो आप बताएंगे लेफ्ट में किनारे पर भी, ऐसे पूछा जाएगा। मतलब आँख आपका एक वाला बंद रहेगा, फिर राइट वाला बंद करेंगे, लेफ़्ट वाला से फिर पूछा जाएगा, फिर लेफ़्ट वाला आप बंद करेंगे, आप अपना हाथ रखेंगे वहाँ पर, राइट वाला से फिर पढ़ाया जाएगा। तो वन बाई वन करके आपसे एक एक लेटर को नीचे से पढ़वाते जाएंगे पूछ पूछ के, ठीक है, आपको पढ़ना पड़ेगा। तो ज़्यादातर अगर आपने लेटर को सही पढ़ दिया तो आपका सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है। और छः बाई छः वाला मतलब कि नॉर्मल आई होता है, हेल्दी आई माना जाता है। अब आई में भी कुछ लड़कों का दिक्कत होता है, कुछ लड़के ऐसे हैं जो मतलब कि चश्मा यूज करते हैं, तो दोनों का आप लोग देख लीजिए क्या होता है आई में। एक्स में आपका चश्मा का जो नंबर होना चाहिए 1.5 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। चश्मा नंबर आपका कितना होना चाहिए एक्स ग्रुप के लिए, अगर आप आई मतलब कि चश्मा पहनते हैं तो 1.5 आपका इससे ज़्यादा नहीं होने वाला है, ठीक है। और अगर आपका ग्लास का बात करें कि क्या होना चाहिए, तो विदाउट ग्लास, विदाउट ग्लास आपका जो आई का जो पावर होना चाहिए वो आपका छः बाई बारह से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एक्स का हम बात कर रहे हैं। विदाउट ग्लास अगर आप चश्मा मतलब कि विदाउट ग्लास आपको पढ़ेंगे वहाँ पर आई बॉक्स को, ठीक, विदाउट ग्लास आपका छः बाई बारह और विथ ग्लास आपका छः बाई छः ग्रुप एक्स का। ग्लास के साथ अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो विथ ग्लास आपका कितना होना चाहिए, छः बाई छः, और विदाउट का अगर आप पढ़ना चाहते हो छः बाई बारह। ये है आपका एक्स ग्रुप का। और वाई ग्रुप का होता है आपका, इसका जो होता है तीन तक अलाउड किया जाता है, इससे मतलब कि हाँ तीन तक हो जाता है आपका, ज़्यादा मतलब कि तीन ही तक रहता है, इससे कम भी हो सकता है मे बी जो भी हो आपका। चश्मा का जो नंबर होता है आपका तीन तक अलाउड किसी भी हालत में कर दिया जाएगा, ठीक। तो चश्मा का नंबर आपका तीन तक वाई ग्रुप के अंदर में अलाउड होगा। और अगर हम बात करें ग्लास का, तो यहाँ पर विदाउट ग्लास आपका छः बाई छत्तीस तक है। तब ये आपका ट्रेड पर डिपेंड करता है कि कौन सा ट्रेड बाद में आपको दिया जाता है चश्मा के अकॉर्डिंग जब आपका होगा, आगे की बात है वो तो, ठीक। लेकिन यहाँ पर छः बाई छत्तीस तक आपका चलने वाला है विदाउट ग्लास। इससे अगर आपका ज़्यादा होगा छः बाई छत्तीस से तो आप यहाँ पर फेल हो जाएंगे फिर, ठीक है। विदाउट ग्लास छः बाई छत्तीस और विथ ग्लास आपका वाई ग्रुप में छः बाई नाइन होना चाहिए, ठीक है। छः बाई नाइन आपका विथ ग्लास वाई ग्रुप में और विदाउट छः बाई छत्तीस होना चाहिए। और कहीं कहीं पर तो पता नहीं छः चौबीस तक भी रखता है सब, अब वो डिपेंड करता है मेडिकल सेंटर पर कितना वहाँ पर ले रहे हैं, लेकिन ऑफिशियली छः बाई छत्तीस है, ठीक। और उसके बाद एक नियर विजन का टेस्ट होगा आपका, एक कुछ लिखा जाएगा और ज़्यादा बड़ा ही लिखा जाएगा, आराम से पढ़ लेंगे आप, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। दो, दो से तीन मीटर की रेंज में उसको रखा जाता है, उसको पढ़ना पड़ता है, लेटर जो भी लिखा रहता है, ठीक। उस पर अगर आपको थोड़ा सा रहता है पढ़ना, नियर विजन का टेस्ट हो जाता है, बस यही है आपका। और उसके बाद आपका एक कलर ब्लाइंडनेस का टेस्ट होता है आई में। कलर ब्लाइंडनेस का टेस्ट ऐसे होता है, देखिए आपको दिखा रहे हैं। और ये आपका डायरेक्शन बॉक्स है, इसको भूल ही गए थे बताना। ये डायरेक्शन बॉक्स में आपको पूछा जाता है कि इसका इंडिकेट करके यहाँ पर मतलब कि पूछेंगे कि इसका बताइए कि फेस किसके तरफ खुला हुआ है।
लेफ़्ट है या राइट है? तो आप बताएँगे छः मीटर के रेंज पर खड़ा होकर जो भी होगा कि ये आपका राइट साइड की तरफ आपका इसका जो फेस है वो खुला हुआ है। इसका फेस फिर पूछेंगे कि ये बताइए कि ये वाला जो फिगर है, इस वाले फिगर का, जैसे हम आपको एक बताते हैं, इस वाला फिगर का जो फेस है किस तरफ है, तो आप बोलेंगे कि ऊपर के साइड में, ठीक। अब ये फिर पूछेंगे नीचे वाला, इस वाला फिगर का साइड, इस वाला फिगर का जो कि फेस है किस साइड है, तो आप बोलेंगे कि राइट साइड में है, ठीक। तो ये डायरेक्शन टेस्ट भी आपका हो सकता है, तो इसके लिए भी आप प्रिपेयर रहेंगे। कहीं कहीं पर होता है आपका, जैसलमेर में आराम से हुआ था पिछला बार, ठीक, प्रयागराज में आई बॉक्स का ही होगा। अगर आपसे ये ये डायरेक्शन वाला टेस्ट भी किया जाए तो इसके लिए भी आप प्रिपेयर ही रहेंगे, ठीक है। तो अब आते हैं थोड़ा सा कलर कलर ब्लाइंडनेस का हम देखते हैं। वेट वाला आपको बता दिए, ये है आपका colour blindness test. Colour blindness में होता है क्या कि ये लेटर होता है, जैसे देखिए अजीब तरीके से दिख रहा है। अब इसी में कुछ लड़के फेल हो जाते हैं जिनका आई वीक होता है। अब ये कौन सा लेटर क्या लिखा हुआ है, तो आराम से पढ़े, तो क्या लिखा है यहाँ पर 74 लिखा है, हमने आराम से पढ़ दिया। अब यहाँ पर पूछा जाएगा ये कौन सा लेटर है, एल है यहाँ पर, देखिए हम कितना जल्दी पढ़ रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर लेटर है, पढ़ते जाइए, twelve eight six twenty nine fifty seven five three fifteen seventy four five. तो देखिए मेरा कितना आई एकदम स्ट्रॉन्ग है, ज़बरदस्त तरीके से पढ़ते जा रहे हैं। आपको भी ये डॉटेड बुक होता है, एक डॉटेड बुक होता है, उसी बुक में आपका ये कलर ब्लाइंडनेस का टेस्ट किया जाता है, ठीक है। डॉटेड बुक से ये लेटर होता है, फिगर होगा, ठीक, उसको आपको पहचानना पड़ता है। देखिए फिगर है आपका, ठीक। तो ये आपको देखना पड़ता है, ये आप बता ही दिए, ये बता दिए, और ये कुछ डिस्टेंस रहता है आपका, ऐसे पढ़ना होता है, और ये आपका सारा कुछ क्लियर कर दिए, ठीक है। तो ये आई बॉक्स था, तो सारा कुछ आपको बता दिए। और आई के बारे में मैंने बिल्कुल क्लियर तरीके से, कोई भी डाउट होता है सारा कुछ वैसे आई के बारे में बता ही दिए, दिक्कत नहीं होना चाहिए। और वेट के बारे में बता दिए, आपके हाइट के अकॉर्डिंग वेट होना चाहिए, और सब कुछ क्लियर बताया। रिब्स वगैरह, पेट भी आपको दबा कर देखा जाता है, हॉर्निया का चक्कर तो नहीं है कहीं पर, किसी किसी का हॉर्निया का शिकायत होता है ना, तो थोड़ा सा पेट के नीचे आंत ऊत को दबा कर देखा जाता है। दर्द किया तो आपके लिए थोड़ा सा मेजर पॉइंट हो जाएगा वहाँ पर भी, ठीक है। तो पेट को भी दबा कर देखा जाता है। और रहा बात आपका प्राइवेट पार्ट्स का, हमने बात नहीं किया। प्राइवेट पार्ट्स आपका हाइड्रोसिल चेक किया जाएगा, दोनों दोनों मतलब कि इक्वल होना चाहिए, कोई बड़ा कोई छोटा नहीं होना चाहिए। अगर थोड़ा मतलब कि कोई बड़ा है कोई छोटा है तो उसमें भी पॉइंट बनेगा, तो दोनों इक्वल होना चाहिए हाइड्रोसिल आपका। साथ में पेनिस का अगर हम बात करें तो पेनिस में भी आपका पॉइंट बनता है। तो पेनिस में मतलब कि खांस कर आपको मतलब बोलेंगे खांसने के लिए, तो खांसेंगे तो थोड़ा सा मूवमेंट होगा नीचे, ठीक, तो वो मूवमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। खासकर आपको बोला जाए खांसने के लिए तो नीचे आपका पेनिस में मूवमेंट होना चाहिए, ठीक है। और ऊपर वाला जो एरिया होता है वो कवर जो होता है पेनिस के ऊपर का, वो थोड़ा सा ऊपर की तरफ से हटना चाहिए। अब कुछ लोगों का हटता ही नहीं है, तो वो देखना आप हट रहा है नहीं हट रहा है आपका, ठीक है। तो वो हटना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पेनिस का जो ऊपर का कवर होता है उसको हटन मतलब कि हटना ही चाहिए। और ख़ासकर खसाया जाएगा, उसमें मूवमेंट देखा जाएगा, ठीक है। टेढ़ा वेढ़ा नहीं रहना चाहिए, इसका भी ध्यान दीजिएगा, कुछ लोगों का टेढ़ा भी होता है, इसका बच के रहिएगा आप लोग, ठीक। तो ये आपका प्राइवेट पार्ट्स का हो गया। और पीछे का बात किया जाए तो आपका पीछे से आपका वही देखा जाता है, लाइट वेट मार्कर, बवासीर देखा जाता है, ठीक है। तो वो अगर बवासीर होगा तो पॉइंट वहाँ पर पीछे मिलेगा आपको, ठीक। और सारा कुछ डिस्कस कर ही दिए आपका, मतलब कुछ बचता नहीं है अब। आँख नाक कान सब बता दे। हाँ दांत बच गया था, ठीक है। टीथ, टीथ में आपका 14 डेंटल पॉइंट्स को रखा जाएगा, 14 पॉइंट आपका देखा जाता है, जबड़ा सब कुछ देखा जाएगा। अब यहाँ पर मेन आपका इशू होता है कि 28 दांत होना चाहिए, इससे कम होगा तो आप बाहर हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आप दांत आप लगवाएंगे क्या होगा बात की बात है, ठीक। तो 28 दांत आपका होना चाहिए, दांत ज़्यादा बाहर की तरफ नहीं होना चाहिए, पेयर में आपका दांत होना ज़रूरी है, गैप ज़्यादा नहीं होना चाहिए दांतों के अंदर, यही सब आपका चेक किया जाता है। और आपका मतलब कि दांत सड़ा गला है तो उसको भी आप सही करवा लीजिएगा, ठीक है। दांत के अंदर की गंदगी जो भी होगा उसको हटवा लीजिएगा, चकचका लीजिएगा पूरा दांत। और हो गया, दांत भी बात कर लिए, कान नाक सब बात ही कर ही लिए, प्राइवेट पार्ट्स और नौकनी हैंड वैंड के बारे में, पसीना का भी बात कर ही लिए, BP, E C G, C B S, C B S भी आपका होगा, ये सारी चीज़ मतलब ये सब जांच होता है आपका, ठीक। नोज में भी आपका बता ही दिए डी एन एस वन एस का प्रॉब्लम, और ऑपरेशन के बारे में बता ही दिए आपका। अभी कोई ऑपरेशन ना कराइएगा, आफ्टर Medical ही आप ऑपरेशन के लिए आगे जाइएगा, क्योंकि अभी अगर आप ऑपरेशन करा कर जाएंगे Medical देने के लिए तो सीधे वहाँ से बाहर कर दिया जाएगा, क्योंकि सूखा ही नहीं होगा ऑपरेशन आपका। तो क्यों रिस्क लेंगे आप, मतलब अभी रिस्क लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप आराम से जाइए, Medical कराइए, पॉइंट्स बनता है तो उसके बाद आप अपना आगे के काम कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Link होगा, मेरा नंबर भी होगा, कोई डाउट होता है तो आप सीधे पूछ सकते हैं, ठीक है। ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करिएगा, इससे आपको ही हेल्प होगा। सारा कुछ जो छोटा मोटा जानकारी होता है वहीं पर हम शेयर कर देते हैं। और चैनल को Ara Wala को जाकर आप लोग, अ, सब्सक्राइब करिएगा, टेलीग्राम वाला ज्वाइन करेंगे तो आपको वहाँ पर इन्फॉर्मेशन सारा Medical के रिलेटेड आपको मिलेगा। तो हमने सारा टेस्ट आपको बता दिया, कुछ भी नहीं छोड़े हैं, सब आपको बता दिए हैं। तो आप वीडियो को शेयर करिएगा, वीडियो लंबा है बट हम आपको इन्फॉर्मेशन सारा मिल गया कि क्या टेस्ट होगा क्या नहीं होगा, ठीक। चलिए मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। एंड फर्स्ट टाइम अगर आप चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि आपको कोई भी वीडियो ना छूटे। और चश्मा वाले लड़के प्रिस्क्रिप्शन अपना बनवा कर जाना, ओके। जो बता दिए चश्मा का वो भी देख लीजिएगा, क्योंकि आई में पॉइंट्स काफ़ी मतलब कि रेयर केस में ही आपका क्लियर होता है। आई में जिसका दिक्कत होता है ना वो लाइफ टाइम ही दिक्कत रहता है, ठीक। तो आई का हम एक बार फिर से रिपीट करें, चश्मा का जो नंबर होना चाहिए आपका एक्स का हम बात कर लिए 1.5 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ग्लास का बात कर ही लिए छः बाई बारह विदाउट ग्लास और विथ ग्लास सिक्स बाई सिक्स एक्स का, और वाई का भी आपका 3 तक अलाउड होता है चश्मा का नंबर, विदाउट ग्लास आपका छः बाई छत्तीस एंड विथ ग्लास छः बाई नाइन आपका। ये सब सारा ट्रेड आपको बाद में बांटा जाता है आपके चश्मा के अकॉर्डिंग, वो तो बात की बात होता है। चलिए ठीक है, और पिंपल्स वगैरह छूट ही गया था, अरे अरे ये सब छूट गया था आपका, खुजली, पिंपल्स और आपका जो भी डिजीज है, ब्लैक स्पॉट। देखिए अगर आपका मुंह में ज़्यादा पिंपल्स है ना, उसको भी थोड़ा सा देखिएगा आप लोग, उसमें भी पॉइंट्स बना देता है कहीं कहीं पे। अगर कम होगा तो चलेगा। दाग धब्बा, खुजली, दिनाय वगैरह इस सबको भी देख लीजिएगा। और ब्लैक स्पॉट ज़्यादा अगर शरीर में कहीं पर धब्बा वब्बा लग गया है, कुछ लोगों का लग जाता है यहाँ पे। और रिब्स एक बार, हाँ रिब्स को भी ध्यान, पीछे वाला जो हड्डी है आपका रिब्स का, वो थोड़ा सा देखिएगा सीधा है या टेढ़ा है। यहाँ पर पीछे वाला में स्पाइनल के अंदर में भी पॉइंट्स बनाते हैं लोग, ठीक है। कुछ लोगों का क्या होता है कि जो हड्डी होता है पीछे का, वो टेढ़ा होता है, काफ़ी पॉइंट बना था पिछला Medical के अंदर में, तो पीछे वाला हड्डी जो होता है उसको भी आप लोग ज़रूर देखिएगा। एक एक्सरे करा लीजिएगा अपना पीछे का जो होता है कि आपका जो टेढ़ा तो नहीं है कहीं, टेढ़ा होगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा, ठीक। तो एक बार ज़रूर देख लीजिएगा।